नमस्षवार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आप शबी को बता दे कि आपके शाथ पुष्टें भी राजा बन जाएंगी बिल्कुल हीरे शबी किमती है यहाई एक महिला जिया दोसों इस तरीका शाथ होने शी आप शबी का घर बिल्कुल श्वर्ग बन जाएंगा उस बत दे कि यह मंधा आपको नीचे नहीं बलकि लोट् चाइयों तक ले जाएगा दोस्तों के मिश महिला का शाथ मिल जाए तो दोस्तों यह आपको कड़ों के मालिक बना देंगे राजा की गद्धी पर यह महिला आपको बैठा शक्ति है जिया दोस्तों तो दोस्तों आज के इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिश ना करें और दोस्तों शुरूच लेकर अंद तक जरू पाएंगे कि आखिरे कौन शाहिस्तरी आपकी जुनकाल के लिए श्रब से अच्छा जुबन शाती है और दोस्तों इनका श्राथ यह आपको मिल जाए तो दोस्तों इनका हाथ आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहिए दोस्तों यह कूछ ऐसे लोग हैं जिनका अगर आपका शात मिल जाए तो दोस्तों आपकी जिन्दगी श्वर्ग बन जाएगी जिए उनमें चल रही शारी परिशानियां कर शब को श्रमाप्त हो जाएंगे और पिछले कापी श्मिष से चिन चीजों को लेकर आप परिशान होते हैं दोस्तों वादीरे धीरे खत्म हो जा साथ साथ आपके उपर सचा बिश्वास बीकरते ही जन Qatar चांता इस ज्युम्षि के लिइए बहुती ज्यादा महदपुन बहुती ज्यादा खाश और बहुती ज्यादा जरूरी रहने वाली है इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को बिल्कुल ही मिश्व ने और यह ब्यू यदि आप मारे चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों वीडियो को जरूर लाइक कर दें और दोस्तों कमेंट बॉक्ष में शच्ची मंसे जय शनीदेब लिख दें बगवान शनीदेब का अशिरवाद आप शिभी को प्राप्त होग कि यदि आपका सब कुछ लुट भी जाए चला भी जाए तब दोस्तों आप अपना शाहस को नहीं चोहते हैं सब कुछ तहस नहस भी हो जाए तब ही दोस्तों आपने आत्मिश्वास को आत्म शम्मान को कभी नहीं खोते अगर कोई काम करने की ठान ले तो दोस्तों आप च करके ही दम लेते हैं अगर किसी से सच्चा प्यार की बात करें तो दोस्तों अगर आप में जुनकाल में किसी से सच्चे प्यार करने में लग जाते हैं तो दोस्तों आप लोग इस तरह उसके प्यार में यूँकि हैं उसके दिल से इस तरह जुड़ जाते हैं कि दोस्तों अप पर लगा लेते हैं काफी ज़्यादा इमोक्षन भी आपके अंदर भरा रहता है बहुत ही ज़्यादा भाव किश्म के आप व्यक्ति होते हैं और चोटी-चोटी बातों को आपने दिल पर भी लगा लेते हैं दोस्वों कुछ बातें तो एशी भी होती है कि आप चाहकर भी भ जिसको आपने अपना शमज कर उसके लिए शब कुछ किया है दिनराद उसके लिए एक कर दिया है और दोस्तों अंत में वही इंशान आपकी रिश्पेक्ट ना करें आपकी खिल्ले अनुड़े लग जाए आपकी फिलिंग को हट करने लग जाए यानि कि दोस्तों आपको काम हो जाता है तब दोस्तों आप शे किनारा कर लेते हैं दोस्तों आप शिवी को बताना चाहेंगे कि किसी से प्यार करना और किसी से प्यार बाटना वो तो आपकी राशी वालों से शिखे बिना किशी के श्वार्त के आप लोग दुसरों का भला करते चले जाते हैं दोस् दोस्तों आप शी बात भी करना बंद कर दिये आपकी हर चीजों को इग्नोर करने लग जाए दोस्तों आपकी प्यार बेरी जिंद्गी जो है वो रूठने और मनाने में भी अभी तक चल रही है दोस्तों आपके शाथ अक्षर एशा देखा गया है कि आप एक प्रोलम शी बा हो रहा अपनी राय हमें कमेंड करके कमेंड के द्वारा जरूर बताईएगा और दोस्तों आप लोगों को तो एशे में खुशियों की कमी नहीं होती कि दोस्तों आपका जो भगवान है इतना बड़ा है कि दोस्तों आपको शब कुछ देता है जो आपकी जुरत की चीज़ आनों के दोसों आप लोग अपने निकाल देजी आपको मैं बता दूं कि हमेशा एक जिद्धी हो cauliflower तो मैं परिष्यां ब्रूंगी में आपके पास जितनी भी प्रेशन आए ? duplicate टेंशन आए हर मुश्किल का शामना आपने हशकर किया है हिम्मत कभी आपने नहीं हारा किसी भी चीछ को पाने के लिए आप उम्मीद नहीं जिद रखते हैं यही आदत आपको दुश्रों के अलग बनाता है दोस्तों यही आदत आपकी में भी आपको स्फ़लता भी दिलवाता है दोस्व आप को सभी को बता दें कि दूश्मुनों की चोड़ तो आप खुशी-खुशी शह लेते हैं लेकिन दोस्व आपका दिल तब बहुत जादा टोट जाता है जब कोई आपका अपना ही आपको चोड़ पहुंचाता दोसों खैर जो हो चुका अब तो वह हो चुका लेकिन दोसों आने वाले श्रुमि में आपको बहुत कुछ जरुरी चीजे का ध्यान रखना है जिए दोसों उसमें शब से जरुरी और पहली चीज आती है कि दोसों आप लोगों को किशे के वी उपर अब बहुत जल्दी भरो ग्रुशा नहीं करना है जियां दोसों हम आप शिपी को बता दें कि आप लोग हमेशा रही हैं चुने में गलती कर देते हैं बंत में आप बहुत ज़र्दाते भी हैं इसलिए दोस्तों हम आप शिबी को यह बात बता दें कि यदि आप लोग शिंगल हैं यदि आपकी शादी हो चुकी है या फिर दोस्तों आपकी शादी किशी के शाथ होने वाली है तो दोस्तों आपको कौशा व्यक्ति है कौशी लोग है कौशी औरत है कौशी नारी ह कौन शी महिला है या फिर वह कौन शी नाम वाले लोग हैं जिनसे आपको जुड़ना जिनसे आपका रिज्टा बनना आपके लिए बहुत यह अच्छा रहेगा यहाँ पर दोसों हम शिप विवा की बात नहीं कर रहें आपके अच्छे मित्र करीबी मित्र भी शे बना शकते हैं जिया दोसों शबसे पहली चीज है जिसकी आपको जनकारी लेना चाहिए कि आपकी राशी वालों को इस तरी की शुंदरता को देखकर बिवा करने ले नहीं लेना चाहिए जिया दोसों दोसों आपको यह बात शुमजनी होगी कि इस तरी की शुंदरता को लेकर जो भी बिवा होता है और बहुती बड़ी भूल होती है जिया दोसों यह आपके लि उसके गुन को देखा जाए जै दोस्तों इसके विविद इस्तरियों को भी अपने जिऊन साती का चुना करते हैं में इन बातों का ध्यान अवश रखना चाहिए। इसके साथ दोस्तों माप शिवी को एक और बात बता दें कि आप उशी औरा शिये उशी इस्तरी शिवीवा करें जो कि दोस्तों श्वेक्षा शिये आप शिये बिवा करने के लिए तयार हो यानि कि दोस्तों आपको बता दें जो जबस्तित से किया गया अगामी बिवा तोत ज़्यादा प्रेम करती है और वह बहुत ज़्यादा परवाह करती हो दोशनों एशे इसस्तरी का शात आपको कभी भी नहीं लuhट चाहिए भुई में अगर उसकी के शात आपका जगड़ा भी हो जाए तो आपको नहीं नहीं देख सकती यहां पर दोसों आप शिवे को एक बात और बता दी कि पूरुष के शात साथ इस्तरी को भी धर्म इस्ता की पॉस्तरा रखना क्षे जरूरी है जो आपको बता दी कि जोट इस्तरी त Itsиков करने जा रहे हैं तो दोसों सबसे पहले यह देखना चाहिए कि वह इस्तरी धर में अस्ता रखती है या फिर नहीं दोसों आपको एस्तरीयों पर बिश्वास करना चाहिए जो कि आप में अपने पिता को देखे और आप भी उशे उसके पिता की तरह आप शमान करें उनका ख्याल रखें और दोसों एस्तरीयां भुष में आपको कभी भी धोखा भी नहीं देंगे दोसों शबसे ज़री बात आपको यहां पर शमाजना चाहिए कि दोसों चाहे कोई कितना भी शुन्दर क्यों न हो लेकिन हमेशा ऐसे ही आप करें जिसके लिए आपका शुभाव शबसे ज़्यादा महत रखता है क्यों दोसों उमर बित जाने पर शुन्दरता तो कम हो जा दोसों इसके शाथ ही आपको उसी इस्तिरी शी बिवा करना चाहिए जो कि किशी के शाथ प्रेम शमन में पहले शेही ना जुड़ा हो क्यों दोसों अगर आप दवाव डाल कर या फिर जो जबस्ति करके उनके शाथ बिवा कर लेंगे तो दोसों यह इसे इस्तिरी का मन आपको एक और बात समेनी चाहिए कि जिस इस्तिरी को किशी प्रोशे प्रेम हो और वह उसकी प्रवा करती हो तो दोसों इसे प्रोश को कभी भी उनका हाथ नहीं चोड़ना चाहिए उसके शाथ चाहिए भश में कितने बेजगड़े क्यों नहों दोसों कितने भी शाथ आपको कभी भी नहीं च्रण चाहिए उस इस्तिरी का प्रेम उसे शुलह करने पर मजबूत कर देगा दोसों इस इस इस्तिरी हमेशा घर में खुश्याली लाती है जिस कि विवा करना उत्तम रेता है दोस्वों अगर हम यक्ष्ण और इसके शायद दोस्तों उस पुरुष का जो नाम है जो कि इस तरियों के लिए शब्शे बेश्ट है शब्शे लग्की है नाम है सी आर जी एश ए एम पी आई एच तो दोस्तों उम्मीद करतें कि आज के यह वीडियो आप शुपी को फचंद आया है दोस्तों आप शुप अधिक जनकरिया हम आप तक सबसे पहले पहुचा सके धन्यवाद